Hello my dear students, एक बार फिर से आपका एक नई वीडियो में बहुत बहुत स्वागत है। तो आज की इस वीडियो में आपके लिए लेकर आया हूँ एक और English Grammar का Practice set. तो वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर एंड तक जरूर देखिएगा। आइए वीडियो को शुरू करते हैं। तो ये रहा हमारा English Grammar का सेक्शन सी। सबसे पहले समझते हैं इसके फिलअप्स को, इसके बाद हम इसके Do as directed को भी डिटेल में समझेंगे। तो ये हमारा question number first, his brother is blank space M L A. Option हमारे सामने ए एन दा, यानी कि आर्टिकल आपको बताना है कि इस क्वेश्चन में से करेक्ट आर्टिकल कौन सा है। जल्दी से आप करेक्ट आंसर गेस कर लीजिए या वीडियो को पॉज करके कमेंट्स बॉक्स में जाकर कमेंट्स करके भी आप करेक्ट आंसर बता सकते हैं। चलिए जानते हैं इसके करेक्ट आंसर के बारे में। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है एम एल ए। अब जब आप एम एल ए को हिंदी में लिखकर देखेंगे तो कुछ इस तरह से आप लिखेंगे एम एल ए, ठीक है। अब आपको इसके लास्ट और इसके मिडिल लेटर से कोई मतलब नहीं है, आपको स्टार्टिंग में देखना है। यहाँ पे ए आपको देखने को मिल रहा है स्टार्टिंग लेटर एम। जब आप एम को बोलेंगे या फिर आप एम को लिखकर देखेंगे तो जो आपको साउंड मिलेगा वो वाउल साउंड मिलेगा, यानी कि आपको स्वर का साउंड मिलेगा। तो जब भी किसी भी वर्ड के फर्स्ट लेटर का साउंड अगर वाउल होता है तो हम एन लगाते हैं। तो हम यहाँ पे बिना किसी हेजिटेशन के एन लगाएंगे, जो कि हमारा करेक्ट आंसर होगा। तो his brother is in M L A, ठीक है। अब स्टूडेंट यहाँ पे मिस्टेक ये मत करना कि आप इसका फुल फॉर्म मत देखना, ठीक है। एम एल ए का फुल फॉर्म होता है मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली, लेकिन आपको फुल फॉर्म में नहीं जाना है। अगर आप फुल फॉर्म में जाएंगे मिस्टेक कर जाएंगे। आपको इसको शॉर्ट में ही रीड करना है, ठीक है। और आपको यहाँ पे इसका साउंड देखना है कि एम ए, एम का साउंड ए है, इसलिए आप यहाँ पे एन लगाएंगे, ठीक है, जो कि बिल्कुल करेक्ट है। I hope आप सभी का आंसर करेक्ट हुआ होगा। मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड की तरफ। Mister David is a rich person, blank space not happy, but या एंड। अब देखिए एक तरफ तो बताया जा रहा है कि मिस्टर डेविड जो है वो रिच पर्सन है, यानी कि अमीर इंसान है, और दूसरा कहा जा रहा है कि not happy, यानी कि खुश नहीं है। तो यहाँ पे ये दोनों में विरोध चल रहा है, इसका कॉन्ट्रास्ट हो रहा है, अपोजिशन वाली बात चल रही है। एक पॉजिटिव बात है और दूसरी निगेटिव बात है, तो हम यहाँ पे लगाएंगे but. Mister David is a rich person but not happy. Mister David rich person है लेकिन खुश नहीं है, इसलिए हम यहाँ पे बट लगाएंगे, क्योंकि एक तरफ पॉजिटिव बात है और दूसरी तरफ निगेटिव बात हो रही है, तो इसको हम बट से कंबाइन करेंगे। बट बिल्कुल करेक्ट है। Second, Anil sitting blank space Kapil and Ajay. तो यहाँ पे देखिए दो नाम है, एक कपिल है, दूसरा अजय है। बिटवीन या अमंग, तो जब भी टू पर्सन्स के नेम हो या थिंग्स के नेम हो तो हम वहाँ पे बिटवीन का यूज़ करते हैं। तो राइट आंसर हमारा बिटवीन होगा। दो व्यक्तियों या वस्तुओं के बीच की बात को बताने के लिए बिटवीन लगाते हैं। तो Anil is sitting between Kapil and Ajay, तो अनिल कपिल और अजय के बीच में बैठा हुआ है, इसलिए यहाँ पे बिटवीन आएगा। दो से ज़्यादा के लिए, मोर देन टू के लिए अमंग का यूज़ किया जाता है। आगे बढ़ते हैं question number four, he did not buy apple some any. Sentence हमारा नेगेटिव है और नेगेटिव सेंटेंस में एनी का यूज़ होता है, तो यहाँ पे हम लगाएंगे any. He did not buy any apple, sentence negative होता है तो एनी आता है।
मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ, children to play on the sand. अब चिल्ड्रन जो कि प्लूरल वर्ड है, सब्जेक्ट जब हमारा प्लूरल है तो यहाँ पे लव का यूज़ करेंगे, लव्स नहीं आएगा। लव्स का यूज़ होता है सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ। यहाँ पे बात प्लूरल की चल रही है, चिल्ड्रन है, इसलिए आप लव यूज़ करिए, children love to play on the sand. Question number six है आपका, you not talk in the library. तो यहाँ पे लाइब्रेरी में बात करने से मना किया जा रहा है, तो यहाँ पे हम कैन का यूज़ करेंगे। You can not talk in the library, आप लाइब्रेरी में बात नहीं कर सकते हैं, तो यहाँ पे आप कैन का यूज़ करेंगे, ठीक है, कैन। ये हमारे फिलअप्स थे। अब आते हैं हम Do as directed. ये रहा हमारा question number first, do as directed, ठीक है। Sonia did her duty, change to negative. अब सेंटेंस को निगेटिव बनाना है, तो निगेटिव बनाने के लिए सबसे पहले आपको इसको पहचानना है कि ये कौन सा टेंस का है। अब देखिए Students, यहाँ पे डिड लिखा हुआ है जो कि हमारी डू की सेकंड फॉर्म है। डू की पास्ट फॉर्म होती है डिड। डू मतलब होता है करना और डिड मतलब होता है किया, और ये हमारी मेन वर्ब है। कौन सी वर्ब है यहाँ पे? ये मेन वर्ब है, यानी कि मुख्य क्रिया है। Sonia did her duty, Sonia ने अपनी ड्यूटी की। अब सेंटेंस हमारा कौन सा है? ये पास्ट इंडेफिनेट का है, क्योंकि पूरी English Grammar में we to का यूज़ पास्ट इंडेफिनेट के अफर्मेटिव में होता है। इतना आप समझ गए। अब इसको बनाते हैं नेगेटिव। कैसे बनाएंगे? पहले हमें सब्जेक्ट चाहिए तो हम सब्जेक्ट लिखेंगे सोनिया, सोनिया। अब इसके बाद पास्ट इंडेफिनेट में कोई भी सब्जेक्ट हो तो हम हेल्पिंग वर्ब डिड लगाते हैं, तो हम यहाँ पर डिड लगा देंगे। नेगेटिव बनाना है तो हम यहाँ पर नॉट का यूज़ करेंगे, सोनिया डिड नॉट। अब हमें चाहिए वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, तो डिड नॉट के बाद वी वन आता है, तो इस डिड में से हम वर्ब की फर्स्ट फॉर्म को डू में चेंज कर देंगे, तो ये बन जाएगा do. Sonia did not do. अब बाकी की चीज़ें आप सेम लिख दीजिए, हर ड्यूटी और फुल स्टॉप लगा दीजिए। Sonia did not do her duty, Sonia ने अपनी ड्यूटी नहीं की, ये बन गया नेगेटिव, ठीक है। अब मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड की तरफ। The mango is so sour that I can not eat in. इसको कंबाइन करना है, rewrite the sentence using to to. To to का यूज़ करके इसको रीराइट करना है, तो कैसे करेंगे देखो, पहले हम लिखेंगे द मैंगो, तो यहाँ पे हम राइट करते हैं द मैंगो इज, ठीक है। अब इस सो को हटाएंगे, सो को हटाकर हम यूज़ करेंगे to, the mango is to. फिर क्या लिखा, sour, S O U R, sour, ठीक है। अब डेट से लेके नॉट तक के सेंटेंस को हटा के हम लिखेंगे सिर्फ टू, टी ओ टू। अब क्या बचा, ईट इट, तो यहाँ पे राइट कर दीजिए ईट it, बस हो गया। The mango is too sour to eat it, ठीक है। तो हम पहले एस ओ सो को हटाकर टू का यूज़ करते हैं, फिर दैट से लेकर नॉट तक के सेंटेंस को हटाकर टी ओ टू का यूज़ करते हैं, बाकी सारी चीज़ें सेम रहती हैं। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड की तरफ। If you do not work hard you will fail, rewrite using unless in place of if. If के प्लेस पर अनलेस का यूज़ करना है, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, मोस्टली एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा जाता है और टू वाला भी ज़्यादातर एग्जाम में आता है। जितने भी क्वेश्चन इस वीडियो में आपको बताए जा रहे हैं सभी सेलेक्टेड क्वेश्चन हैं। एक एक क्वेश्चन को आप अच्छे तरीके से समझ लीजिए, नोट कर लीजिए, इसकी प्रैक्टिस कर लीजिए। बिल्कुल लगभग इसी तरह से आपके एग्जाम में क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, इस चीज़ की गारंटी मैं आपको देता हूँ, ठीक है, क्योंकि मुझे पता है किस तरह से क्वेश्चंस बनते हैं। चलो इसको समझते हैं। करना क्या है भाई, हमें अनलेस का यूज़ करना है इफ़ के प्लेस पर। तो इफ़ को हटाते हैं, अनलेस लगाते हैं। तो पहले हम लिखेंगे अनलेस, अनलेस सब्जेक्ट क्या है, यू है, तो यू अनलेस यू. अब इसको निगेटिव को अफर्मेटिव बनाएंगे तो डू हटेगा और नॉट हटेगा। Unless you work hard, you work, unless you, मैं यहाँ पे हार्ड इधर लिख देता हूँ, वहाँ पे स्पेस नहीं है, work hard, unless you work hard. अब ऐसा क्यों किया, क्योंकि अनलेस का मतलब होता है यदि नहीं और इफ़ का मतलब होता है यदि। तो अनलेस में नॉट इंक्लूडेड होता है, तो अनलेस के साथ नॉट नहीं आता है, क्योंकि अनलेस का मीनिंग ही निगेटिव निकलता है। तो इफ़ को हटाकर हमने अनलेस लगाया और फर्स्ट सेंटेंस को कॉमे से पहले वाले को अफर्मेटिव बना दिया, तो अनलेस यू वर्क हार्ड, ठीक है। अब बाद वाला जो सेंटेंस है इसमें कोई चेंजेस नहीं करेंगे, क्योंकि यहाँ पे इसका रिजल्ट ही निगेटिव बताया जा रहा है, यू विल फेल। मैं यहाँ पे फेल लिख दे रहा हूँ, you will fail, unless you work hard you will fail. यदि आप कठिन परिश्रम नहीं करते हैं आप फेल हो जाएंगे, ये इसका मीनिंग निकला। तो पहला वाला जब नेगेटिव हो तो अनलेस का यूज़ करने के लिए उसको अफर्मेटिव बनाते हैं, बाकी कोई चेंजेस नहीं करते हैं, ठीक है। अब बढ़ते हैं next. The man had not come for today is the man brings potatoes. अब करना है कि कंबाइन यूज रिलेटिव क्लॉज। अब रिलेटिव क्लॉज का यूज़ करना है, तो देखो रिलेटिव क्लॉज का यूज़ करने के लिए सबसे पहले सब्जेक्ट को देखो, यहाँ पे the man, the man common है, पर्सन वाली बात चल रही है, तो अब इसको हु से कनेक्ट करेंगे, जिसका मतलब निकलेगा जो, ठीक है, ज़्यादातर हु वाला आता है। तो बस देखते हैं कैसे होगा। पहले लिखते हैं subject the man, the man, इतना आपको समझ आया, सब्जेक्ट आपने लिखा ये वाला ऊपर वाला द मैन। अब नीचे वाले सेंटेंस के सब्जेक्ट को हटाइए और उसकी जगह पर रिलेटिव प्रोनाउन लगाइए जो कि हमारा हु है, ठीक है, द मैन हु। अब क्या है बच्चा, नीचे लिखा हुआ है ब्रिंग्स पटेटोज, तो यहाँ पे आप इसको सेम लिख दीजिए, नीचे वाले सेंटेंस को ब्रिंग्स पटेटोज, ठीक है। तो यहाँ पे आप potatoes write कर दीजिए, the man who brings potatoes. अब ऊपर वाले में क्या बचा, had not come for two days, तो यहाँ पे आप राइट कर दीजिएगा बाद वाला हैड नॉट कम, ये बाद वाला फॉर फोर टू डेज, ये आप खुद लिख लीजिएगा। The man who brings potatoes had not come for two days, व्यक्ति जो पटेटोज लाता है दो दिन से नहीं आया है, ठीक है। तो बस आपको सेकंड सेंटेंस के सब्जेक्ट को हटाकर हु लगाना है, बाकी बाद वाले सेंटेंस को पहले लिखना है और इसके पहले वाले सेंटेंस को बाद में लिखना है, बस ये हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं fifth number, this news surprises me, passive voice में चेंज करना है तो देखते हैं कैसे बनेगा। मी का ऑब्जेक्ट क्या होगा, आई, प्रेजेंट वाली बात है तो यहाँ पे लगाइए एम, सरप्राइज की थर्ड फॉर्म आप लिखेंगे सरप्राइज्ड, आई एम सरप्राइज। अब यहाँ पे बाय नहीं आएगा, यहाँ पे विथ आएगा क्योंकि यहाँ पे नॉन लिविंग है subject, with this news, this news, I am surprise with this news, ये होगा इसका पैसिव। लास्ट वाला देखते हैं, इसको रीअरेंज करना है तो रीअरेंज कैसे करोगे, इसका बनेगा I had a lot of time, a lot of time, I had a lot of time during exam, during exam, ठीक है, परीक्षा के दौरान मेरे पास पर्याप्त समय था, ये रीअरेंज हो गया, I had a lot of time during exam. Okay student, तो ये था काफ़ी ज़्यादा important practice set English grammar का जो मैं आपके लिए लेकर आया था। इसमें से हर एक क्वेश्चन को आप अच्छे तरीके से समझ लीजिए, प्रैक्टिस कर लीजिए, अगर ज़रूरत पड़े तो वीडियो को दो बार प्ले करके देख लीजिए, लेकिन इसको लाइटली नहीं लीजिएगा क्योंकि जो कंटेंट आपको प्रोवाइड कराया जा रहा है वो सेलेक्टेड है, ठीक है। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आई होगी और ये क्वेश्चंस आपसे बन गए होंगे। अगर नहीं बने हैं, कुछ कन्फ्यूजन था, कुछ प्रॉब्लम हुई है, तो आप कमेंट्स बॉक्स में अगर कमेंट्स करके मुझे बता सकते हैं। फिलहाल वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने सभी फ्रेंड के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। Thanks for watching.